Online students let me know if I am properly audible and visible and offline students आप सभी लोगों को नमस्कार। चलिए शुरू करते हैं आज का सेशन। MEDIEVAL HISTORY में आप लोगों ने क्या क्या पढ़ा है बता दीजिए मुझे। अभी तक कल क्या पढ़ा आप लोगों ने, क्या कल कुछ क्लैरिटी आई टॉपिक्स पर, क्या क्या पढ़ा कल आप लोगों ने? चेर पेरुमल डायनेस्टी आपने कल पढ़ा। कल फॉरेन इन्वेजन्स का पूरा क्लैरिटी आ गया आप लोगों के माइंड में, कब कब किसने इन्वेड किया। अगर कोई पूछेगा आप तो कंटेम्प्ररीज और ईयर के हिसाब से आप कंपेयर कर लीजिएगा, जरूर से ईयर्स याद कर लीजिएगा, क्योंकि फॉरेन इन्वेजन्स इस बार के लिए मेरा इंट्यूशन कह रहा है कि इस बार आएगा, वो चाहे नादिर शाह का हो या टिमुर का हो या टिमुरिड फोर्सेस का हो या अहमद शाह दुरानी या अब्दाली का इन्वेजन हो। एंड हून्स किसके कंटेम्प्ररीज थे, मंगोल्स किसके कंटेम्प्ररीज में अटैक किए थे। 1221 से 1327 सीई तक मंगोल्स का इन्वेजन चला है, आपने ये देखा था। Clear? Online students let me know. Yes, good afternoon all the students out here. Can we proceed ahead? चलिए, और इन्वेजन्स के बाद आपने दिल्ली सल्तनत डिटेल में पढ़ा। दिल्ली सल्तनत के डिटेल्स में आप लोगों ने देखा various dynasties, slave dynasty. Slave word कहां से आया मैंने बताया था आपको। स्लेव्स उन लोगों को कहते थे जो नोमैडिक ट्राइब्स थे सेंट्रल एशिया के, जिन्हें वहां के सरदार या फ्यूडल लैंडलॉर्ड्स अपने यहां खरीद कर रखते थे। ये फ्यूडल लैंडलॉर्ड्स अपनी सुजरेनिटी खलीफा को दिए हुए थे, उनके अंडर में ये काम करते थे। और इसी जगह पर मैसिव स्तर पर आप कह सकते हैं Islamic means spread of Islam हुआ, and all the tribes of these belt were converted into Islam. Clear? और वहीं से स्लेव्स का कंसेप्ट आया, स्लेव डिनेस्टी यहीं से आया। स्लेव डायनेस्टी में कुतुबुद्दीन ऐबक को पहले रखकर मोहम्मद घौरी यहां पर गया, उसके पहले मोहम्मद गजनी और मोहम्मद बिन कासिम। आपको उसके इन्वेजन्स का टाइमलाइन याद रखना है। उसके बाद बात आगे बढ़ती है और हम लोग पढ़ते हैं दिल्ली सल्तनत के डिटेल्स, जिसमें हमें अलाउद्दीन खलजी के समय देखने को मिलता है that he attacks also, he conquers massive territories, his contemporaries are wiped out from the map of India. And after that Firoz Shah Tughlaq was one of the most cruel persons and means amongst the Delhi sultans, and also he started off various departments, जो डिपार्टमेंट्स आपने हॉस्पिटल्स एंड चैरिटी विभाग आपने देखा, ये सब। मोहम्मद बिन तुगलक के नाम पर एक बस क्रेडिट जाता है एग्रीकल्चर विभाग ओपन अप करने का, याद कर लीजिए, मैंने बताया था ये आपको। तो ये विभाग, जमीन के प्रकार, टैक्सेस, ये आपको पढ़कर जाना पड़ेगा, थोड़ा कंपेयर करना पड़ेगा मुगल्स के साथ में। आइए आज आगे बढ़ते हैं और आज मुगल्स के साथ में असम और यानी नॉर्थ ईस्ट इंडिया और कश्मीर को भी पढ़ लेते हैं डिटेल्स में। Let's see.
Let's start from Assam. Assam से शुरू करते हैं, नॉर्थ ईस्ट इंडिया से। ये देखिए यहां पर, यह नॉर्थ ईस्ट इंडिया से कहीं बेहतर रहेगा। हम लोग शुरू करते हैं कश्मीर से, क्योंकि आप लोग वही टॉपिक पढ़ रहे हैं, दिल्ली सुल्तान की टॉपिक पढ़ रहे हैं, कश्मीर सल्तनत। आइए देखते हैं। सो what Kashmir, Kashmir सुल्तान का कंसेप्ट कहां से आया, मैं बता दूं आपको स्टूडेंट्स। कश्मीर बहुत छोटा सा टॉपिक है ये। अ, कश्मीर सल्तनत was established after Yashashkar dynasty. Yashashkar आपने पढ़ा हुआ है, क्वीन डीडा आपने पढ़ा हुआ है। ये कश्मीर सल्तनत, yes online students let me know if I am properly audible and visible. Yes ठीक है, ठीक है, मैं बात कर लूंगा। ये बताइए, yes good evening everyone, let me know, अभी तक जितनी चीजें बताई गई हैं वो सब क्लियर है। पूनम दहिया की बुक से भी ज्यादा अच्छा पढ़ाया गया है यहाँ पर मेरे हिसाब से। ठीक है, आपको थोड़ा वाइड नॉलेज आ गया है, कंटेम्प्रेरी का नॉलेज आ गया, यूपीएससी के हिसाब से मैंने बताया यहाँ पर। कश्मीर में, कश्मीर एकमात्र ऐसी जगह है जहां सल्तनत एस्टैब्लिश हुई थी और जहां पर रूल चला है शिया मुस्लिम रूलर्स का। दिल्ली सल्तनत हो या मुगल एम्पायर, वहां पर सुन्नी रूलर्स थे। इस फैक्ट को याद रखना है और इस, इस फैक्ट को थोड़ा डिटेल में यहां लिखा हुआ है, थोड़ा देख लीजिए आप लोग स्टूडेंट्स। ये देखिए, the Chak dynasty was the first Shia dynasty to rule over any part of northern India. इसे नोट कीजिएगा, चक डायनेस्टी, ये देखिए कश्मीर की है, ये एस्टैब्लिश होती है। It is also considered to be one of the eight Shia dynasties of medieval India. Remaining कौन से शिया डायनेस्टीज थे याद रखिए। आपको याद होगा हम लोग जब बहमनी सल्तनत पढ़ रहे थे, हमें उसका बैकग्राउंड या ओरिजिन मुगल्स या दिल्ली सल्तनत से नहीं मिलता है, वो अलग हैं। इसका मतलब साफ है वो इस्लाम फॉलोअर्स थे लेकिन उनका ग्रुप अलग था, वो शिया ग्रुप थे, इसे याद रखिएगा। देखिए, the other seven included Adil Shahi dynasty of Bijapur Sultanate, Nizam Shahi of Ahmednagar, Qutb Shahi of Golconda, Malik dynasty of Makran Sultanate, ये मकरान कोस्ट लाइन, इधर बाकी इंपॉर्टेंट नहीं है। ये देखिए <laughs> बहमनी सल्तनत के कुछ फेमस किंगडम्स या सल्तनत्स याद कर लीजिए। अब समझ में आया क्यों इन, इनके, इनका कहीं भी ओरिजिन हमें दिल्ली सल्तनत से नहीं मिलता है कि वहां से अलग क्यों होगा कोई, ठीक है। तो they were Shia rulers. Chak dynasty was the first Shia dynasty to rule over any part of northern India. और यहीं का एक राजा गुलमर्ग को डिस्कवर किया था, गुलमर्ग के मीडोज को। गुलमर्ग के ऊपर जस्ट एक हफ्ते पहले न्यूज आया था। Gulmarg is the Ice skating and skiing resort of India. आपने सुना होगा गुलमर्ग के बारे में, और वहीं पर विंटर स्पोर्ट्स डेवलप कर रही है भारत सरकार। गुलमर्ग के मीडोज और आइस, अ, स्नो कवर्ड माउंटेन्स किसने डिस्कवर किया था? चक डायनेस्टी ने, इसे याद रखिएगा। यह अंतिम डायनेस्टी थी कश्मीर सल्तनत की, इसके पहले लेकिन कोई और डायनेस्टी रही होगी? यस, आइए देखते हैं जम्मू कश्मीर में यशस्कर के बाद कौन आया था। In Kashmir after Yashashkar dynasty the Kashmir Sultanate was founded by Rinchan Shah, a Ladakhi noble who converted from Buddhism to Islam. In short, Kashmir was never invaded. Kashmir में आकर कोई बाहर से सुल्तान नहीं बैठा, कश्मीर में अंदर की फोर्सेस में ही कन्वर्जन्स हुए। और ये सबसे <coughs> एक्सक्यूज मी, सबसे बड़ी बात है ये। Remaining India the sultans came from outside. In Kashmir the first sultanate was established by a Ladakhi noble out here. And यानी कि राजा के सेना में था ये, और कन्वर्जेंस एक्टिव हो चले थे क्योंकि यहाँ भी ट्राइब्स ही रहते थे। कुछ फेमस ट्राइब्स बताइए जम्मू एंड कश्मीर के जो आपने पढ़ा हुआ है जे एंड के की मैपिंग में, मुझे बता दीजिए। Let me know students. Yes, कुछ फेमस ट्राइब्स नहीं जानते हैं आप, दुख हो गया मुझे। I am, uh, saddened by your, uh, loss of memory it seems. Yes, let me know online students, मुझे बताइए, वैभव बताइए, अविनाश बताइए, सबा बताइए, एविड रीडर बताइए, टेल मी। दार्द आर्यंस नाम सुना है आप लोगों ने? Dard Aryans, D A R D A R Y A N S. J and K mapping, आइए एक बार, लगता है आप लोगों को जे एंड के मैपिंग भूल गए हैं, आप नहीं भूले हैं, आइए देखते हैं। तो एक बार जे एंड के की मैपिंग वापस मैं यहां पर पुटअप कर रहा हूं जो मैंने पढ़ाया है, ठीक है, तब शायद याद हो जाए आप लोगों को। यस सर, आपने पढ़ाया था, हम लोग भूल गए थे। आइए देखते हैं, लेट्स सी। मेडिवल के बाद हम लोग वाप-, मैपिंग पे वापस जुटेंगे। मैपिंग हमें खत्म करना है अप्रैल 15 तक। आइए देखते हैं। Yes online students, let me know.
आइए देखते हैं, ये देखिए, आइए पूरे ट्राइब्स देख लेते हैं। जैसे जैसे पढ़ाया गया था वही सेम स्लाइड जो आप लोगों को व्हाट्सएप ग्रुप में पोस्ट किया गया था, मैं यहां पर पढ़ा रहा हूं। I just show you the details. Jammu and Kashmir mapping, ये देखिए details Jammu and Kashmir mapping का। यस, ये देखिए, ये पढ़ाया गया था डिटेल्स में। 225 स्लाइड्स का पीपीटी है जे एंड के का लोन, और इसमें लास्ट में मैंने ट्राइब्स और जीआई टैग्स कवर किए थे। इसे मार्तंड टेम्पल भी पढ़ाया गया था, वेजिटेशन भी पढ़ाया गया था। ये देखिए, and we covered in detail the tribes at the last with the GI tags. ये देखिए ट्राइब्स ऑफ लद्दाख। ये स्लाइड कुछ याद है मुझे बता दीजिए, कुछ याद है? ये स्लाइड तो पढ़ाया गया था ना, मुझे बताइए। और, अ, जे एंड के का भी ट्राइब्स ये देखिए, जे एंड के के ट्राइब्स ये देखिए, ये पढ़ाया गया था, मुझे बताइए। शेड्यूल्ड ट्राइब्स फेमस, ये वही ट्राइब्स हैं जो नोमैडिक हर्डिंग वहां करते थे या ट्रांसह्यूमन्स प्रैक्टिस करते थे। नोमैडिक हर्डिंग या transhumance, I hope all of you know about it. And they were converted into Islam by the wave of Islam coming out out here. कहां से वेव ऑफ इस्लाम आया था? सेंट्रल एशिया से। That was it. इनका भी वही काम था, नोमैडिक हर्डिंग। वहां की भी ट्राइब्स का वही काम था, nomadic herding. And this is why they came into contact with the tribes of Central Asia near the Hindu Kush mountain ranges, and henceforth they were converted into Islam. That was it. Clear? तो यहीं से सबसे पहला लद्दाख में, लद्दाख के उस राजा के सेना में या एक मंत्री का कन्वर्जन दिखता है हमें, और जो बाद में जाकर कश्मीर सल्तनत एस्टैब्लिश करता है। ये देखिए, coming back to this topic, ये देखिए। और उसके बाद, उसके बाद ये देखिए, कश्मीर सल्तनत is established by Rinchan Shah, and after that the Shah Mir dynasty rules over Kashmir. Sultan Shah Miri, ये वही इंसान था जिसने मार्तंड टेम्पल को डिस्ट्रॉय किया था बाद में। मार्तंड टेम्पल कहां पर है? अनंतनाग डिस्ट्रिक्ट। किसने बनाया था मुझे बताइए, कौन सी डायनेस्टी? करकोट। कौन सा राजा? ललित आदित्य, नाम याद रखिएगा।
तो ये देखिए Sultan Shah Mir, Shah Mir ruled from 1339 until they were deposed off by the Chak warlords and nobles in 1561. उसी के अंडर में काम करने वाले जमींदार and feudal landlords, they deposed off the Shah Mir dynasty. Shah Mir dynasty and Chak dynasty was ruling over Kashmir. याद रखिएगा कश्मीर सल्तनत। Is it clear? Tell me students. Jammu Kashmir regarded as paradise on earth, and, uh, ये देखिए अमीर खुसरो ने कहा है हेवन अपॉन अर्थ, इसे याद रखिएगा क्योंकि ये एज सच आया था 1990s में स्टेटमेंट की कौन से हिस्टोरियन ने इसे हेवन या पैराडाइज अपॉन अर्थ मेंशन किया है, नोट कर लीजिएगा। मुस्लिम रूल स्टार्टेड विद 1339 एडी, किसने शुरू किया? अभी आपने पढ़ा शाह मीर डायनेस्टी, और बाद में कौन आया वहां पर? चक डायनेस्टी 1586 के आसपास, ये देखिए 1561, देखिए चक डायनेस्टी। क्लियर इतना हो जाएगा मुझे बताइए। आपने एक और रीजन पढ़ लिया आपने मेडिवल टाइम्स का। उसके पहले कश्मीर में हमें हिस्ट्री, इतिहास में कुछ नहीं मिलता है, मैं बता दूं। उसके पहले सीधे एंशिएंट इंडिया में जाइएगा तो कुषांस, कनिष्क का रूल मिलता है यहां पर, लेकिन they were, they came from Central Asia. <laughs> तो it was not like, uh, uh, this, uh, Central Asia से आया था ये, कुषांस आए थे, कनिष्क ने रूल किया, then they went back. उसके बाद नेक्स्ट राइटिंग्स हमें मिलती हैं करकोट डायनेस्टी को लेकर फिफ्थ सिक्स सेंचुरी एनो डोमिनी में। उसके बाद करकोट के बाद, अ, दूसरी डायनेस्टी आती है, फिर यशस्क डायनेस्टी आती है लास्ट में। यही हमें कश्मीर के बारे में राइटिंग्स बताती हैं। कश्मीर की जितनी भी, कश्मीर की जितनी भी हिस्टोरिक, अ, जो भी, अ, दिस, अ, एविडेंसेस हैं, they are having some gaps because of the lack of writings. आइए आगे बढ़ते हैं, अगले टॉपिक पे पढ़-, बढ़ चलते हैं, north east India. North east India का मतलब आज हम लोग असम का रीजन देखेंगे। अहोम किंगडम न्यूज में था, ये देखिए अहोम्स, अहोम रिवोल्ट इंपॉर्टेंट, और अहोम्स का ये देखिए Lachit Borphukan, the legendary Ahom general and proud symbol of Assamese self-identity. Actually, they, the Ahoms came from Shan state of Myanmar. याद रखिएगा, Shan state, Myanmar. Note it down, very important. Yes, online students, let me know.
तो आज ये अगर देख लेंगे हम लोग ये रीजन तो that will finish off every part, uh, की स्टडी जो इंडिया में MEDIEVAL HISTORY की अगर बात करें तो ठीक है। चलिए तो देखा जाए हम लोग अहोम्स के पहले क्या और भी कोई डायनेस्टीज थी यहाँ पर, आइए देखते हैं स्टूडेंट्स। नॉर्थ ईस्ट इंडिया, और नॉर्थ ईस्ट इंडिया में इस किंगडम का नाम पहले Kamrup kingdom. Kamrup kingdom was present in north east India. कहां से? 350 CE to 12th century CE। ये देखिए इसी कामरूप किंगडम में सबसे पहले डायनेस्टी जो रूल करती है वो थी वर्मन डायनेस्टी। ये देखिए, have a look, contemporaries of whom tell me. बस थोड़ा दिमाग तेज कीजिए, दिमाग को, दिमाग के घोड़े दौड़ाइए और बताइए उस समय साउथ इंडिया में कौन रूल कर रहा था, नॉर्थ इंडिया में कौन रूल कर रहा था, बताइए मुझे, टेल मी। गुप्त थे नॉर्थ इंडिया में, साउथ इंडिया में आपने पढ़ा हुआ है इस फेज में पल्लव थे, और बताइए कालाभ्र थे, याद कीजिए कालाभ्र आकर डिस्ट्रॉय कर चुके थे द चोल राज्यवंश और पांड्यास को और केरल पुत्र को, चेर को। उसी समय थर्ड सेंचुरी में मैंने आपको पढ़ाया था Kadamba dynasty and western Ganga dynasty rule कर रही थी, और साथ में वेस्टर्न चालुक्य और ईस्टर्न चालुक्य। वेस्टर्न चालुक्य सेंटर कहां था? Badami, Vatapi, Bijapur, and eastern Chalukya Vengi, Nagarjuna Sagar, Krishna river delta. याद कीजिए ये सब कंटेम्प्ररीज थे वर्मन डायनेस्टी के, याद कर लीजिएगा आप लोग। The Varmans were subordinates of Gupta Empire. देखिए साफ साफ क्लियर कट दिख रहा, फ्यूडेटरीज थे, गुप्त के अंडर में काम कर रहे थे वर्मन्स। और उसके बाद यहां पर एक फेमस डायनेस्टी आती है, पाल डायनेस्टी। मैं बता दूं ये पाल डायनेस्टी बंगाल की पाल डायनेस्टी से अलग थी, रिलेटेड थी रिलेटिव्स में लेकिन अलग थी। So there were two Pal ruling in the early medieval eras in East India. One Pal rulers of Bengal whom you have read about, and this is the second Pal dynasty ruling in Kamrup kingdom from 900 CE. ये देखिए, like the Pal Empire of Bengal, the first ruler in this dynasty was elected. Very important fact, ये एकमात्र डायनेस्टी थी पूरे इंडिया में एंशिएंट और मिडिवल टाइम्स में जहां पर पहला रूलर इलेक्ट हुआ था। ये देखिएगा, बस एक फर्क है, जो पाल एम्पायर बंगाल का था वो बौद्ध धर्म फॉलो करता था, और जो पाल एम्पायर कामरूप का था वो हिंदू धर्म फॉलो करता था। नोट कर लीजिएगा, हिंदुइज्म के they were the chief architects out here. Varman Pal. आइए आगे बढ़ते हैं। In the middle of thirteen century, ये देखिए, इसके बाद Sandhya king of Kamrup Nagar moved his capital to Kamtapur to establish the Kamta kingdom on account of the attacks by the Bengalis. और यही कामता किंगडम कामरूप किंगडम के बाद एस्टैब्लिश हुआ था शॉर्ट ड्यूरेशन के लिए, इसे याद रखिएगा क्योंकि बंगाल के रूलर्स अटैक कर रहे थे इस रीजन को। और उसके बाद सबसीक्वेंट जो किंगडम्स एस्टैब्लिश होती हैं, the Koch dynasty and the Bhutia dynasty, ये देखिए Kachari and Bhutia and Koch dynasty, याद रखिएगा बस कोच, कचरी, भोटिया, ये डायनेस्टीज कहां रूल की हुई हैं? असम के ऊपर, इतना याद रखिएगा। क्लियर है? देखिए कोच डायनेस्टी देख रहे हैं आप, Koch tribes, Kachari tribes, Bhutia kingdoms. और उसके बाद Ahoms came up, a Shan group led by Sukapha. ये देखिए Shan, Shan is the Shan plateau region of Myanmar. देखिए वहीं से ये लोग आए थे और आते ही इन लोगों ने कैप्चर कर लिया। अहोम्स ने भूटिया किंगडम और कचड़ी किंगडम को उठाकर फेंक दिया, ये देखिए। और उसके बाद they captured their, the captured whole of the territories. Ahoms became, Ahoms centralized the administration of Assam and Northeast India. And this is why Ahoms को कहा जाता है that for the first time uh, centralized administration and uh, concept of uh, unity came up in Northeast India under a single tribe. They were tribes, simple. और ये देखिए, this the Ahom kingdom reached its westernmost boundary till Manas river, which it retains until 1826. Manas river तक, इसका मानस रिवर जानते हैं आप लोग, uh, मनसा रिवर uh, कहाँ फ्लो करती है? मानस नेशनल पार्क ब्रह्मपुत्रा की ट्रिब्यूटरी है, वहां तक अहोम टेरिटरी था। That was it. And ये देखिए heights, when Ahoms reach the heights, the Ahom Mughal conflict began in seventeen century. और इसीलिए बहुत ज्यादा ये न्यूज में आया था, ये पूरा का पूरा लचित बोरफुकान और अहोम जनरल का और असमी सेल्फ आइडेंटिटी का ये डिटेल्ड न्यूज है। देखिए, आइए बढ़ चला जाए, इस न्यूज को पढ़ा जाए। Three day celebration of 400th birth anniversary of the legendary Assamese general and folk hero Lachit Borphukan began in New Delhi. And uh, ceremony will be attended. ये लास्ट ईयर का न्यूज है, देखिए, लास्ट टू लास्ट ईयर 2022 का न्यूज है, देखिए। एंड uh, ये देखिए, this uh, the Ahom kings ruled large part of what is now known as Assam for nearly 600 years from early 13th century to the early 19th century. Very important. This was a prosperous multi-ethnic kingdom spread across upper and lower reaches of Brahmaputra Valley, surviving on rice cultivation in the fertile lands. Ahoms engaged in a series of conflicts with the Mughals from 1615 to 1682. Aurangzeb के समय सबसे ज्यादा कंफ्लिक्ट्स हुए अहोम्स के मुगल्स के साथ में। Starting from the reign of Jahangir till the reign of Aurangzeb, one of the major early military conflicts was in January 1662, where the Mughals won a partial victory, conquering parts of Assam and briefly occupying Garhgaon, the Ahom capital. Note कर लीजिएगा, very important city. The counter-offensive was launched under the Ahom king Swargadeo Chakradhwaj Singh. After the Ahoms enjoyed some initial victories, Aurangzeb dispatched Raja Ram Singh of Jaipur in 1669 to recapture the lost territory. And the Battle of Sarai Ghat was fought in 1671. Note कर लीजिएगा, Battle of Sarai Ghat, 1671, Ahoms and Mughals. Very important place, Sarai Ghat. ये आ सकता है इस बार, ये भी आ सकता है, बैटल्स एक तरफ और एक तरफ पेयर्स में आ सकता है। कौन कौन से दिस किंगडम्स के बीच में फाइट हुआ है, बैटल्स, बैटल ऑफ सराय घाट। तो सराय घाट आज गुवाहाटी के नाम से जाना जाता है, ब्रह्मपुत्रा रिवर के बैंक्स पर गुवाहाटी डिस्ट्रिक्ट में सराय घाट है, नोट कर लीजिएगा।
और अहोम्स, ये देखिए, Lachit was a brilliant military commander who knew the terrain of the Brahmaputra Valley and the surrounding hills like the back of his hand. ये देखिए, and, uh, गुरिल्ला टैक्टिक्स और वारफेयर के कारण इनको जाना जाता है और अहोम्स को, because of which they won the battle, very important. देखिए, and, uh, the Mughal plans were complicated in the foothills of Himalaya and, uh, Battle of Saraighat. ये देखिए, ये समझ लीजिए कि एक तरीके से मुगल्स की डिफीट थी असम में, क्लियर। इसी वजह से, अ, ये देखिए, Lachit Borphukan died a year after the Battle of Saraighat from a long festering illness. In fact, he was very ill during the Battle of Saraighat as he heroically led his troops to victory. This only added to his legend, and we celebrate now Assamese nationalism at one place. That's it. Clear है? बाद में अहोम रिवोल्ट 1828 ही देखिए, ब्रिटिश के समय हो जाएगा ये। कौन-कौन से डायनेस्टीज असम को रूल किए हैं, कामरूप किंगडम को मुझे बताइए शुरुआत से। वर्मन डायनेस्टी, पाल डायनेस्टी, उसके बाद, अ, Koch, Kachari and Bhotia dynasty, and last में अहोम्स। याद रखिएगा Ahoms 600 year, 6 centuries and contemporaries of Mughals, contemporaries of Britishers. That's it. I suppose that is pretty clear. Uh, Sukapha was the first Ahom king who came from Mong Mao, a kingdom located on the easternmost reach of the Indian subcontinent. He entered the Brahmaputra Valley by crossing the Patkai Bum mountain ranges. एक बार देख लीजिए पटकई बूम कहां पर है, अरुणाचल प्रदेश की बाउंड्री पर है म्यांमार के साथ में। देखिए लिखा होगा एटलस में, नॉर्थ ईस्ट इंडिया के मैप में देखिए Patkai Bum ranges, very important. Rice cultivation में बहुत फेमस ये लोग, इनका स्टेपल फूड वही राइस कल्टीवेशन।
क्लियर है मुझे बताइए। और यहीं पर इन लोगों ने अपना कैपिटल बनाया, चराईदेव डिस्ट्रिक्ट असम। नोट कर लीजिएगा ये डिस्ट्रिक्ट का नाम और अभी गूगल सर्च करके या मैप पे मार्क कर लीजिए चराईदेव डिस्ट्रिक्ट। देखिए C H A R A I D E O, ये वही जगह है जहां पर अहोम्स के ग्रेव्स भी हैं और बरियल ग्राउंड्स भी हैं, इसी जगह पर चराईदेव डिस्ट्रिक्ट असम। नोट कर लीजिएगा, बहुत हिस्टोरिक प्लेस है स्टूडेंट्स। बाद में अहोम्स ने कैपिटल शिफ्ट किया गढ़गांव की तरफ। ये देखिए पहले चराईदेव फिर गढ़गांव, नोट कर लीजिएगा। और बाद में बैटल ऑफ सराय घाट। ये तीन प्लेसेस याद रखिएगा, चराईदेव, गढ़गांव और battle of Saraighat, very important. Online students let me know. आइए आगे बढ़ते हैं। अब यह समाप्त हो गया, अब पूरा प्रोविंशियल किंगडम्स खत्म हो चुके। अब इसके बाद कोई प्रोविंशियल किंगडम अगर बचा है तो वहां के राजा को ही पता होगा, ठीक है, हमें नहीं पता करना इसके बाद। Got it. चलिए देखते हैं स्टूडेंट्स अगला टॉपिक। अब मुगल्स पर थोड़ा शिफ्ट किया जाए। मुगल्स के ऊपर थोड़ा फोकस जरूरी है क्योंकि इस बार मुझे लग रहा है कि सवाल आएगा मुगल मुगल्स के ऊपर UPSC PRELIMS में। Just give me a minute or so, I will upload the PPT of Mughals. Yes, online students, let me know if this is pretty clear, the topic. Online students मुझे बता दीजिए चैट बॉक्स में। तो आइए बढ़ चलते हैं अगले टॉपिक की तरफ, मुगल्स। दिल्ली सल्तनत के बाद अगला topic Mughals. Let's focus upon that. Kalinjar का फोर्ट कहां पर है पहले बताएगा कोई मुझे? कालिंजर, कालिंजर, कालिंजर मैंने बताया था आप लोगों को, किसी एक प्रोविंशियल किंगडम से लिंक्ड, बांदा डिस्ट्रिक्ट उत्तर प्रदेश। कौन सी, कौन सा किंगडम होगा मुझे बताइए? Yes, let me know.
नहीं पता है। कलिंजर, चंदेल रूलर्स वहीं पर थे बुंदेलखंड में। बांदा डिस्ट्रिक्ट बुंदेलखंड में है। एक बार कलिंजर का फोर्ट, कलिंजर देखिए एक बार, शायद यही दिखेगा आपको। ये देखिए मैं दिखा रहा हूं आपको यहाँ पर फोटोग्राफी मैं ही दिखा देता हूं, चलिए चिंता मत कीजिए। देखिए ये देखिए बांदा डिस्ट्रिक्ट, ये देखिए कलिंजर का किला, ये वही जगह है जहां पर शेर शाह सूरी की मौत हुई थी। पढ़ेंगे अभी शेर शाह सूरी, कुछ नाम समझ में आ रहा है। आइए अब शुरू करते हैं हम लोग मुगल एम्पायर। मुगल एम्पायर में जितना प्रशासन इंपॉर्टेंट है उनके ड्यूरेशन में, उससे कहीं ज्यादा इंपॉर्टेंट उनकी एंट्री है इंडिया में, क्योंकि they displace the Delhi Sultanate which again had come from that region only. So there UPSC can, a, a natural question arises. If the kings would have been who, uh, the local kings of India and a foreign invasion would have been there, then उस सिनारियो में कुछ बड़ी बात नहीं दिख रही है। लेकिन अगर फॉरेन इन्वेडर ही आकर यहां बसा हुआ है और उसी को हटाने के लिए दूसरा फॉरेन इन्वेडर आता है, तो इसका मतलब साफ है कुछ ना कुछ तो फर्क रहा होगा। वैसे भी आप लोगों ने फॉरेन इन्वेजन्स में गजनी एंड घुरिड फोर्सेस को लेकर आपने पढ़ा हुआ है, क्या क्यों राजपुताना रूलर्स और क्यों इंडियन किंग्स हार गए थे, मैंने रीजंस दिए हुए हैं। उसमें एक मेजर रीजन ये भी है स्टूडेंट्स कि वहां हॉर्सेस, घुड़सवारी बहुत तेज होती थी और वहां पर लोहा पाया जाता था, right from Ghor till Altai mountains belt. आप कहेगा सर क्या इस रीजन में क्या अभी कुछ रिसर्च चल रहा है? चाइना इसी रीजन में रेयर अर्थ का रिसर्च और तेजी से कर रहा है। हमें नहीं पता कि पुराने समय में कितने लेवल तक के डेवलपमेंट्स थे, लेकिन हमें यह भी मानना, ये अगर मान लें हम लोग कि नहीं पुराने लोग बिल्कुल हम लोगों से आगे नहीं थे कितने चीजों में, तो गलत होगा। And this Indus Valley civilization urbanization clearly showcases that whatever levels they had at that time, हम लोग अभी भी अचीव नहीं कर पाए। क्लीनलीनेस का, सैनिटेशन का, हाइजीन का हम लोग पोर्ट्रे करते हैं, कर नहीं पाते हैं काम। इसीलिए, इसीलिए lake Lop Nur Tarim basin, उसके बाद उस्तयूर्त प्लेटो, उसके बाद किजिल कुम काराकुम डेजर्ट्स, और उसके अलावा कुनलुन शान से लेकर तीन शान माउंटेन्स और अल्ताई माउंटेन रेंजेस तक का पूरा western China, Kashgar and Urumqi centre and Kyrgyzstan and Fergana valley Uzbekistan का ये पूरा सेंटर अपने आप में हो सकता है कल को मिनरल्स में रैंक वन इमर्ज कर जाए। बस दिक्कत यह है कि it's completely uninhabitable and because of continentality rains are not there, it's a desert belt. And यहां पर तेकली मकान डेजर्ट और गोबी डेजर्ट फेमस डेजर्ट से कंटिनेंटलिटी के कारण पानी नहीं होता है, रेगिस्तान है, इसे हाई लैटिट्यूड डेजर्ट्स कहते हैं। ये सब आप लोग जानते हैं, लेकिन चाइना अभी फोकस कर रहा है और चाइना के मैक्सिमम फोकस इसीलिए उइगुर्स के ऊपर है। उइगुर्स इसी रीजन में रहते हैं, तुर्किश डिसेंट के हैं। ये वही तुर्किश डिसेंट है जहां से गजनी और घुरिड फोर्सेस आई थी। So they are Turkish descent, the Uyghurs. They can claim that Ghazni and, uh, uh, Muhammad Ghazni and, uh, Moizuddin Ghori was from their this, uh, उसी उन्हीं के फैमिली में से था। ठीक है, आइए आगे बढ़ते हैं। आज हमें मुगल्स, मुगल्स ने दिल्ली सल्तनत को डिफीट कैसे किया, और इसको जानने के लिए हमें देखना पड़ेगा कि बाबर जो टिमूर के फैमिली से बिलोंग करता था वो क्या यहां पर लेकर आया जो इस जगह पर नहीं था। मुगल एम्पायर को एक नाम दिया गया है और वो नाम दिया गया है गन पाउडर एम्पायर। ये देखिए, ये सवाल प्रीलिम्स में पूछा गया है पहले, और ये पता है ये वर्ल्ड हिस्ट्री एनसाइक्लोपीडिया हो, गवर्नमेंट ऑफ इंडिया की वेबसाइट हो, या किसी भी जगह पर हो, गन पाउडर एम्पावर एम्पायर नाम दिया गया है मुगल्स को। इसका मतलब साफ है, यूपीएससी का प्रीलिम्स का क्वेश्चन टफ नहीं था वो। हाँ, अगर किसी ट्रेडिशनल बुक में नहीं दिया गया है तो आपको थोड़ा बाहर पढ़ना था। It was because of this that they easily won all the wars fought in India. Empire was founded by the Mongol leader Babur in 1526. 1526 से 1857 तक ये तो रूल करते हैं। 1857 में the act of good governance comes up by the Queen of British Empire, and this act of good governance is declared in 1858, and as per the act the Mughal emperor is removed. Even sir, अगर आप कहिएगा कि सर वो एक नॉमिनल एम्परर था, उस पोजीशन से भी हटाया जाता है, उसे काला पानी की सजा के लिए बर्मा भेजा जाता है, रंगून। वहीं पर बहादुर शाह टू की डेथ हो जाती है। काला पानी का सजा, काले पानी की सजा आपने सुना होगा।
इसका इनिशिएशन हुआ था कि पनिशमेंट के लिए मेनलैंड से दूर किसी जगह पर भेजा जाए, और इंडिया में जो भी अगर ऑफेंडर्स थे in the eyes of Britishers, they were sent to, they were sent means offenders in the eyes of Britishers I am saying, and who were patriots in India, they were sent either to Burma और to Yemen. Afterwards in 1894 the Britishers built up the cellular jail in Andamans. और 1897 के बाद सेलुलर जेल में काला पानी की सजा काटने के लिए इंडियंस को भेजना शुरू किया गया। सेल्यूलर जेल अभी भी वहीं पर है और कुछ फेमस पर्सनैलिटीज में इवन the कौन-कौन से लोगों ने वहां पर उन्हें भेजा गया था मुझे बताइए। सावरकर, यस, और यस बिल्कुल एक्सट्रीमिस्ट में से maximum extremist were sent to cellular jail in Andaman, let me tell you. आइए फिलहाल वापस आते हैं। बहादुर शाह को भेजा गया था, बहादुर शाह टू को भेजा गया था कहां? इन बर्मा, रंगून उस समय। तो 1526 से 1857 it reached its zenith heights during the reigns of two kings, one Akbar and one Aurangzeb. Yet Mughal Empire का डिक्लाइन क्यों हुआ, यह भी एक सवाल है। जब उनके पास इत-, they came and conquered because of some technological advancements which were not present in the erstwhile subcontinent of India. So why were they defeated and removed? Tell me. Because they, जिस रीजन से वो लोग आए थे उसी चीज पर फोकस बंद कर दिया है। Technological advancements zero, no focus over administration and good governance, only focus over lavish lifestyle. और इसीलिए औरंगजेब के पहले के मुगल्स को ग्रेटर मुगल्स कहते हैं। ग्रेट मुगल्स क्यों ग्रेटर? बड़े लोग, बड़ी बातें, नॉर्मल लाइफस्टाइल। और औरंगजेब के बाद के मुगल्स को लेसर मुगल्स कहते हैं, छोटे लोग, छोटी बातें, छोटा दिमाग और lavish lifestyle. I hope you are getting it. Aurangzeb के बाद जितने आए सब स्पेंडथ्रिफ्ट थे, किसी का फोकस प्रशासन के ऊपर नहीं, सबका फोकस अपने लैविश लाइफस्टाइल को मेंटेन करने के ऊपर। औरंगजेब के पहले जितने आए उनका फोकस गुड गवर्नेंस के ऊपर। गुड गवर्नेंस का मतलब यह नहीं है कि जनता के लिए, खुद के लिए भी कम से कम कि भाई मुझे यहां रहना है इस जगह पर।
गन पाउडर एम्पायर कहते हैं। Gun powder first time first battle of Panipat में लाया गया था। इब्राहिम लोदी को डिफीट किया, लास्ट अफगान लोदी सुल्तान को डिफीट किया बाबर ने उस battle of Panipat. First battle, second battle, third battle of Panipat, all three fought between whom? Why was it fought in Panipat only? UPSC's question in the mains 2014. Why were all the battles fought in Panipat? क्या मीन्स गूगल मैप निकाल कर वो लोग कहते हैं चलो लड़ना है, अरे कहाँ जेएम रोड पे लड़े या एफसी रोड पे? नहीं नहीं नहीं, पानीपत आओ। अच्छा गूगल मैप शेयर करो, पानीपत कहाँ पर है, वहाँ पर आएँगे, मैं भी आऊँगा तुम भी आओगे, लड़ते हैं। क्या ऐसा होता था? नहीं। तो कैसा होता था? Why was Panipat the centre? Tell me. Yes, मुझे बताइए।
माउंटेनस बेल्ट से निकलने के बाद और दिल्ली से पहले वही जगह आती थी प्लेन्स में जहाँ पर वो लड़ सकते।
ओके, और कुछ? टेल मी, बताइए। माउंटेनियस बेल्ट से निकलने के बाद पानीपत हरियाणा में, आज एनसीआर बेल्ट में, दिल्ली से 150 किलोमीटर नॉर्थ में, वही एक ओपन जगह थी जहाँ पर फाइट होने के बाद फाइट हो सकता था माउंटेन से आने के बाद। नॉट दैट मच कन्विंसिंग। कल आप लोगों ने कुछ कुछ फाइट्स देखे, भटनेर का किला देखा आप लोगों ने, कहाँ पर है? श्री गंगानगर। वहाँ क्यों नहीं फाइट हुआ मुझे बताइए। कल एक और जगह आप लोगों ने देखा, रायसी डिस्ट्रिक्ट में भीमगढ़ का किला, वहाँ क्यों नहीं फाइट हुआ? वो भी प्लेन्स में था, वो जस्ट पीर पंजाल रेंजेस के प्लेन्स में है। अगर देखा जाए तो पानीपत बहुत दूर है माउंटेनियस बेल्ट से, बहुत दूर है, रास्ते में कहीं भी फाइट कर सकते थे। Jalandhar, this, uh, Ludhiana, Abohar, why Panipat? That brings us to a very very important conclusion. Battles are fought in those regions from where the reign over the central city becomes easy. जब तक पेशावर, वाहिंद, वाहिंद या पेशावर आपने कल देखा था बैटल ऑफ वाहिंद, हिंदू शाही डायनेस्टी, जब तक पेशावर या सियालकोट आपने कल पढ़ा, ये हुन्स का सेंटर था, जब तक वहाँ से रूल करने का कंसेप्ट था तब तक फाइटिंग्स वहीं पे होती थी, उस तरफ इंदस रिवर के आसपास। आप खुद देख लीजिए, लेकिन पानीपत में फाइट इसलिए हुआ क्योंकि उसके बगल में और उसके, उसके जस्ट बगल में इंडिया में नॉर्थ इंडिया के दिल्ली सल्तनत का सबसे इंपॉर्टेंट सिटी दिल्ली बेस्ड था, जहां पर तुगलकाबाद भी तुगलक डायनेस्टी ने बनाया था। इसका मतलब साफ है, पानीपत की fights, all three, all three battles reason separate the, लेकिन एक कॉमन रीजन यहां पर conquering Delhi, that was it, which was considered a central place to capture the Ganga place, that was it. In fact, Babur came planned. Babur का प्लानिंग यहीं से दिखता है कि बैटल ऑफ पानीपत के बाद Babur proceeds ahead and then fights battle with the Rajput rulers. And ये देखिए कहां कहां पर, देखिए यहां पर स्टूडेंट्स, बैटल ऑफ खनवा, खनवा भरतपुर में है। भरतपुर जानते हैं आप लोग, आगरा के बगल में है। भरतपुर सैंक्चुअरी आपने देखा होगा, केवलादेव घना नेशनल पार्क शायद भरतपुर में है, ठीक है। खनवा, ये देखिए बाबर और राजपूत कन्फेडरेशन, ये देखिए राणा सांगा के अंडर में ये राजपूत थे, ये फाइट हुआ था, ये देखिए जस्ट अगले साल 1527 देखिए बाबर केम प्लान्ड, सबसे पहले पानीपत, फिर खनवा और फिर देखिए चंदेरी, ये देखिए Chanderi is based in Malwa plateau region, Malwa plateau, yes, Vindhyas, ये देखिए siege of Chanderi या battle of Chanderi after battle of Khanwa established Babur as the supreme king of Ganga Plains, su-, supreme sultan, supreme ruler of Ganga Plains after this battle. Note कर लीजिए ऑनलाइन स्टूडेंट्स, मुझे बताइए, देखिए पानीपत के बाद कहां पर खनवा, खनवा के बाद कहां पर चंदेरी, देखिए क्लियर। तो आइए देखते हैं स्टूडेंट्स यहां पर, ये देखिए arrival of Mughals and kings, uh, founded by Babur, who claimed lineage from Timur and Genghis Khan, initially from Fergana Valley, आपने कल पढ़ा हुआ है। Defeated Ibrahim Lodi in the first battle of Panipat, defeated Rana Sanga in the battle of Khanwa, defeated Medini Rai of Malwa in the battle of Chanderi, आपने पढ़ा अभी देखिए, and defeated the Afghans Mahmud Lodi in the battle of Ghaghra, Bihar 1529 C, ये देखिए बैटल ऑफ घाघरा, ये देखिए 1529 CE।
It established him as the supreme ruler of Ganga plains right till Bihar. ये देखिए, और यहीं पर एक रूलर अपना स्मॉल किंगडम, अफगान रूलर अपना स्मॉल किंगडम बनाना शुरू कर दिया था। ये अफगान रूलर पहले दिल्ली सल्तनत के अंडर में था। मैं बात कर रहा हूं सूरी डायनेस्टी की, शेर शाह सूरी। ये देखिए, so after the siege of Chanderi and the Battle of Ghagra, the Mughal Empire was consolidated and established in North India, and the Rajputs were defeated severely in every war. Babur was succeeded by, ये देखिए इसमें एक इंपॉर्टेंट पर्सनालिटी मेदिनी राय, ये देखिए यही, अ, मालवा चंदेरी के बैटल में इन्हीं को मारा गया था, ये बाबर ने मारा था। He was one of the one of the bravest, uh, uh, this, uh, Rana Sanga के अंडर में ये रूल कर रहे थे मालवा में, and he was one of the brave kings who tried to stop the siege of Chanderi by Babur. He was ultimately killed by Babur. ये देखिए, और ये देखिए आगरा, यहीं से देखिए एक और भी चीज एस्टैब्लिश हो गई। दिल्ली के अलावा आगरा पर नजर पड़ी इन लोगों की, बाबर की नजर पड़ी, और आगरा आगे चलकर मुगल एम्पायर का कैपिटल एस्टैब्लिश होने वाला था। आगरा एंड फतेहपुर सिकरी, नाम सुना होगा आप लोगों ने। यहीं पर देखिए आगरा में ये वॉर जो था, ये चंदेरी का वॉर और खनवा, खनवा वही आगरा के बगल में, मैं बता दूं आपको, भरतपुर इधर है, इधर आगरा है, उत्तर प्रदेश राजस्थान बॉर्डर। एक बार भरतपुर और आगरा की का बॉर्डर देख लीजिए आप लोग, आपको क्लैरिटी आ जाएगी कहां पर ये लोकेशन है। मिल गया मुझे बताइए, क्या आगरा और भरतपुर का बॉर्डर अटैच होता है? मुझे बताइए। देखिए राजस्थान, उत्तर प्रदेश, मध्य प्रदेश का देखिए ट्राई जंक्शन देखिए वहां पर मिल गया, टेल मी। उसके बाद देखिए इस बैटल ऑफ घाघरा में ये घाघरा रिवर के किना-, अ, के बैंक्स पर लड़ा गया था, ये देखिए, एंड बिहार में लड़ा गया था। घाघरा रिवर आपको पता ही है स्टूडेंट्स, ऑर्डर में रिवर गंगा की ट्रिब्यूटरीज मैंने बताया हुआ है आप लोगों को, ठीक है। और ये देखिए दिस, बाबर का एक बहुत बड़ा कंट्रीब्यूशन है, देखिए इंट्रोड्यूस द चार बाग या symmetrical laid garden system in India. Mughal gardens यहीं से नाम पड़ता है, symmetrical laid gardens and, uh, architecture का ये एक हिस्सा था इनके। आइए आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट टॉपिक ये देखिए। तो बैटल ऑफ पा-, ये पानीपत क्यों सेंटर प्लेस था बैटल्स के लिए, ये भी इंपॉर्टेंट टॉपिक है। और, uh, ये इसके लिए मल्टीपल रीजंस, एक रीजन मैंने दिया है आपको, दिल्ली के नज़दीक था, एक रीजन प्लेन एरियाज थे, ठीक है, एक रीजन, एक, एक और रीजन है इसमें दैट पानीपत के जस्ट बाद छोटे-छोटे किंगडम शुरू हो जाते थे इंडिया में, on the western side, western flank, Rajputana kingdom, that's what, that was it. इसीलिए पानीपत के आसपास अगर वॉर होगा तो उसके बाद मल्टीपल एरियाज में इन रोड्स आप बना सकते हैं, बाहर से आप आ रहे हैं, तो दैट वाज इट। इसमें देखिए बाबर ने बैटल ऑफ, ये देखिए बाबर ने डिफीट किया बैटल ऑफ घाघरा में महमूद लोदी को, अफगान, अफगान को, these Afghan rulers were under the Delhi Sultanate. Mahmud Lodi का नाम याद रखिएगा। आइए आगे बढ़ते हैं, ये देखिए सूर डायनेस्टी या सूर एम्पायर, ये देखिए it's, uh, Sher Shah of Sur descended from Afghan adventurer recruited by Sultan Bahlol Lodi. यानी इसी जगह पर यह अफगान किंगडम स्टैब्लिश होता है उन्हीं लोगों के द्वारा जिन लोगों को हराया था बैटल ऑफ घाघरा में बाबर ने। दे री एस्टैब्लिश थेमसेल्व्स। इनका एस्टैब्लिशमेंट कब होता है? 1540 से 1556 के बीच में, शेर शाह सूरी का एम्पायर, ये देखिए। एंड ये देखिए शेर शाह सूरी के समय में कंटेम्प्ररी कौन था मुगल एम्पायर में? हुमायूं, ये देखिए। And, uh, Humayun succeeded Babur but, uh, was defeated by Sher Shah Suri at two places. ये दोनों प्लेसेस इंपॉर्टेंट है स्टूडेंट्स, नोट कर लीजिए। यहां पर बैटल ऑफ चौसा ये देखिए, एंड बैटल ऑफ कन्नौज ये देखिए, battle of Kannauj and battle of Chausa note कर लीजिए। तो ये देखिए, after Babur founder of the Mughal dynasty defeated the Lodi, Sher Shah of Sur obtained control of the Afghan kingdoms of Bihar and Bengal and defeated the Mughal emperor Humayun at Chausa and Kannauj 1539, 1540. Kannauj, Humayun was defeated decisively and the Sur Empire was established in the eastern map of India.
Sher Shah ruled the whole of North India for 5 years, annexing Malwa, defeating the Rajputs. He reorganized the administration, laying foundations on which the Mughal Emperor Akbar later built. He was a very capable administrator, Sher Shah Suri. Killed by a cannonball while besieging the fortress of Kalinjar, Kalinjar in central India. ये देखिए कालिंजर का फोर्ट, ये देखिए मैंने बताया आपको चंदेल रूलर्स के समय ये बनाया गया था, ये देखिए। क्लियर? तो have a look. 1555 after the death of, uh, Sher Shah Suri, देखिए 1556, ये देखिए हुमायूं रिकैप्चर्ड इंडियाज थ्रोन, यानी एक ब्रेक लगता है मुगल एम्पायर पर 16 साल के लिए, 1540 टू 1556। इस पीरियड को याद रखिएगा, शेर शाह सूरी। और यहीं पर दो बड़े कंट्रीब्यूशन शेर शाह सूरी के। यूपीएससी ने सवाल पूछा हुआ है। पहला, रुपी कॉइन इंट्रोड्यूस किया गया पहली बार इसी समय, जो आगे चलकर करेंसी का फॉर्म लेने वाली थी मुगल्स के समय और लेटर ब्रिटिश टाइम्स में भी। And second point, the Grand Trunk Road was built right from Peshawar till Dhaka. Peshawar से ढाका, वही ग्रैंड ट्रंक रोड को जीटी रोड कहते हैं। उसका अच्छा खासा हिस्सा अभी इंडिया में है, national highway number 1 and national highway number 2, connecting Amritsar and Jammu towards Calcutta. That is it, Grand Trunk Road built by Sher Shah Suri. Clear है? Battle of Chausa, Battle of Kannauj, the last battle after which Humayun was decisively defeated. He made a comeback in 1555, recovered the throne with the help of Bairam Khan. And उसके बाद देखिए लिखा हुआ है, पेंटिंग यहीं से शुरू होता है। Political patronage from Mughal rulers at during the times of Humayun. Mir Sayyid Ali Abdus Samad, court painters. And, uh, Sher Khan ruled India from 1540 to 1555. See, आपने पढ़ा Sher Shah Suri brought back Chehra and Dag system of Khaljis, built sarais, land measured using Sikandar Gaz. Gaz, ये सिकंदर गज दिल्ली सल्तनत के समय से चल रहा था और वही वापस लाया गया। Two documents introduced, patta, amount peasant had to pay, and kabuliyat, the deed of agreement. देखिए पहली बार जमीन को लेकर एग्रीमेंट्स, और देखिए ये this is called as revenue system formalise करने का ये तरीका था। शेर शाह सूरी के ही रिफॉर्म्स पर अकबर ने आगे बढ़ाया इसे। एम्पायर डिवाइडेड टू सरकार, chief Shiqdar and chief Munsif, Parganas, मौजा। ये देखिए यही सब आया हुआ यूपीएससी में। देखिए एरिया बेस्ड एडमिनिस्ट्रेशन इंपॉर्टेंट होता है किसी भी जगह पर। And, uh, Shiqdar was military officer, Amil was, Amil was land revenue, uh, Futedar was treasurer and Karkuns were accountant. ये देखिए the names, built 4 highways, Sindh to Sonargaon, Agra to uh, Behrampur, Lahore to Multan. ये देखिए, and the Grand Trunk Road built during time of Sher Khan. Humayun के बहुत कम कंट्रीब्यूशन से देखिए, और देखिए लिखा हुआ battle of Chausa and battle of Bilgram या बैटल ऑफ कन्नौज कहते हैं इसे, दोनों चीजें कहते हैं। क्या ये क्लियर है मुझे बताइए? हो जाएगा। देखिए यहाँ क्यों लड़ाई मची हुई है, प्रशासन स्टेबल होगा अकबर के समय। अकबर नेक्स्ट रूलर देखिए, one of the greatest monarchs led by Bairam Khan in second battle of Panipat against Afghans under Hemu Vikramaditya. ये देखिए हेमचंद्र विक्रमादित्य या हेमू विक्रमादित्य, ये हिंदू रूलर था, मैं बता दूं आपको, अभी हम पढ़ेंगे आगे स्लाइड्स पर। Siege of Chittor, defeat of Maharana Pratap by Mughals under Man Singh, abolished pilgrim tax, Jizya, granted Rajputs their, uh, land under Watan Jagir. In short, the most secular, the most tolerant amongst all the Mughal rulers, Akbar. ये देखिए, was the first king to enter Kabul and granted it to his sister. And, uh, ये देखिए, uh, ये the famous kings working under him signifies that he had a very tolerant outlook towards the Rajputs and the Hinduism, and this is why he is, uh, taken to be the most moderate amongst all the Mughal rulers. और, uh, moderate का इस एक और भी इनका एविडेंस है that, uh, he goes on to, uh, uh, you can see it here, this 2 minutes. Yes, he goes on to promulgate Din Ilahi, a new religion which focuses upon the good aspects of all the religions. पहली बार कोई सेक्युलर फोकस सारे धर्मों के ऊपर अकबर के समय दिखा। अकबर के कंट्रीब्यूशंस एक जगह पर देखिए, यहां लिखा हुआ है इस जगह पर, ये देखिए, देख लीजिए, ये यूपीएससी में आया हुआ है, बोल्ड में लिखा हुआ है। The name of the officers very important. ये देखिए प्रोविंशियल एडमिनिस्ट्रेशन, ये देखिए आपको इन्हीं तीन चीजों को कंपेयर करना है अलाउद्दीन खिलजी से। ये देखिए, ऑफिसर्स के names, area based administration and land revenue, that is it. I repeat, officers के names, second point area based administration and land revenue system. Alauddin Khalji versus Akbar. और यहां पर ये देखिए, मनसबदारी सिस्टम बहुत बड़ी चीज शुरू की गई। What is mansab, who is a mansabdar and what is mansabdari system, आइए पढ़ा जाए स्टूडेंट्स। यहां लिखा हुआ एक जगह पर, मुझे लगता है इस पर अलग से क्वेश्चन निकल सकता है। Mansabdari system of revenue generation. The Mughals used the Mansabdar system to generate land revenue. The emperor would grant revenue rights to a Mansabdar in exchange for promises of soldiers in the wartime. The greater the size of the land and the emperor granted, the greater the number of soldiers the Mansabdar or Zamindars had to promise. जमीन जितना दिया जा रहा है, जब लड़ाई मचेगी तो आपको सबसे ज्यादा सोल्जर्स को भेजना है अपनी जगह से। I hope you are getting it. It was clear cut in return आप कितने लोगों को भेजिएगा वॉर फाइट करने के लिए। ये देखिए, the mansab was both revocable and non-hereditary. This gave the center a fairly large de- degree of control over the mansabdars. Non-hereditary, यानी ये सब सेंट्रलाइज सिस्टम पर डिपेंड करता है किसे अपॉइंट किया जा रहा है वहां पर। That was it. Agree कर रहे हैं मुझे बताइए? तो क्या अगर नॉन हेरिडिटरी होगा, सेंट्रलाइज सिस्टम से चूज किया जाएगा, तो आपको नहीं लगता स्टूडेंट्स की वहां पर it will lead towards choosing the best person in that region, and choosing the best person ensures competition amongst the people, leading towards a better development of the region. इसीलिए इस सिस्टम को, रेवेन्यू जनरेशन के सिस्टम को बहुत अच्छा कहा गया शुरू में। It ensured the establishment of a strong system of banking, credit, economic development. लेकिन बाद में ये सिस्टम खराब होना शुरू हो गया। क्यों? ध्यान दीजिए, इनका काम क्या था? इनको टैक्स इकट्ठा करना होता था। इनके ऊपर टैक्स कौन लगाता था? Central administration. इनको जमीन दे दी जाती थी। पहले टैक्सेस बहुत कम थे, 10%, 15%, वेरी लेस। तो क्या होता था, इनसे कहा जाता आप टैक्स इकट्ठा कीजिए, आप इकट्ठा कीजिए, uh, दिस, uh, क्रॉप्स, 10% वहां दे दीजिए, बाकी आप रख लीजिए। इसीलिए they were very popular because the taxation rates were very less.
And the people were very very, uh, you can say, uh, they were overwhelmed by the centralized administration, and this is the reason why they used to go and fight in the wars. But afterwards the taxation rates increased. और जब टैक्सेशन रेट्स इंक्रीज करेगा तो क्या रिबेलियंस एंड प्रोटेस्ट बढ़ेगा? और रिबेलियंस एंड प्रोटेस्ट बढ़ेगा तो आप बताइए क्या कल को किंगडम टूट भी सकता है? यही रीजन हुआ कि शाहजहां के समय से ही रीजन में प्रोटेस्ट और रिबेलियंस बढ़ गए, टैक्सेशन बढ़ा दिया गया था। और मैंने कहा हुआ है आप लोगों को, जैसे जैसे मुगल, मुगल नए नए किंग्स आए, their lavish lifestyle increased, their good governance decreased. That was it. ये देखिए, तो यही है स्टूडेंट्स अकबर के कंट्रीब्यूशन के ऊपर डिटेल्स ही देखिए। एंड अकबर के समय ही कंसोलिडेशन एंड एक्सपैंडिंग हुआ फ्रंटियर्स का। Mughals expanded, established and reached the zenith, the Mughal Empire. तो ये नेम्स याद रहेगा मुझे बताइए, फैक्चुअल डेटा है पूरा स्टूडेंट्स। ये देखिए, मैं आप कहिएगा तो मैं इसमें फोटोग्राफ के साथ अटैच कर दूंगा, वजीर कौन था, मीर बख्शी कौन थे, देखिए आया हुआ है 2020 के प्रीलिम्स में, देखिए बरीद्स कौन थे, मीर समन कौन था, सदरुस सदूर कौन था, मुहतासिब कौन था, ये देखिए लिखा हुआ है। क्लियर? जमीन को डिवाइड किया गया था, कल्टीवेबल, फैलो, ये देखिए यहां पर बंजर देख रहे हैं आप। जमीन को डिवाइड करने का कंसेप्ट संगम काल में भी था। ऑन द बेसिस ऑफ कहां पर है, कोस्टल एरिया है, डेजर्ट है, माउंटेन है, यहां पर कल्टीवेबल है, नॉन कल्टीवेबल है, बंजर एंड फैलो लैंड। ये देखिए फैलो लैंड वो होता है जिस पर खेती नहीं होती है, fallow, leaving it without cultivation for that year, 1 year, 2 year, 3 year, that's it. Is fallow land also needed to be kept? Is this the, is the concept of fallow needed to be kept to ensure better agricultural yields? Yes. क्योंकि आप 2 साल उसको रिकवर करने दीजिए तब जाकर फिर से खेती कीजिए। इसका मतलब साफ था एग्रीकल्चर सस्टेनेबल तरीके से किया जा रहा था, ये साफ साफ शो हो रहा है। ये देखिए, Iqta system of Sultanate became the Jagir system under Mughals. Constructed Ibadat Khana at the new capital Fatehpur Sikri, new capital, ये देखिए। Promulgated Din Ilahi monotheism and now रत्न इनके कोर्ट में, ये देखिए। कहीं पर अष्ट दिग्गज, कहां पर थे अष्ट दिग्गज? Vijayanagar empire, very good, correct, बिल्कुल।
Post Akbar era, post Akbar era में जहां तक जहांगीर और शाहजहां की बात है, इनके कार्यकाल में आपको ज्यादा फोकस नहीं करना है apart from paintings and architecture. प्रशासन में कुछ चेंजेस नहीं हुए, administration was not change at all. हाँ yes, they reached the zenith in culture because they had got a very very stable kingdom from Akbar, they inherited it. तो, अ, जहांगीर एंड शाहजहां, देखिए यहां लिखा हुआ है Mughal paintings reach the zenith under Jahangir, ये देखिए। And Bishan Das Ustad Mansur were the, were the at the heights of Mughal painting. British visited Machilipatnam, Captain Hawkins, Thomas Roe, Thomas Roe visited Surat factory. ये देखिए जहांगीर के समय एंट्री होती है यूरोपियंस की, ब्रिटिशर्स की इंडिया में। नोट कर लीजिएगा students, clear. And, uh, during, uh, Jahangir's time only, Pietra Dura design came up during his reign, a Italian form of, uh, painting. एक बार देखिए पित्रा ड्यूरा डिजाइन क्या होता है, एक बार सर्च कर लीजिए। जहांगीर के समय ही अराइव किया पेंटिंग्स में और आर्किटेक्चर में। कह सकते हैं जहांगीर के समय पेंटिंग्स और शाहजहां के समय आर्किटेक्चर हाइट्स। क्लियर है मुझे बताइए? पित्रा ड्यूरा डिजाइन नोट कर लीजिएगा। शाहजहां देखिए आगे, सक्सेसफुल डेक्कन पॉलिसी। आप बताइए क्या बहमानी सल्तनत वाइंड अप किया गया? एक को छोड़कर बाकी सब वाइंड अप हो चुके थे इस समय। कल आपने पढ़ा हुआ बहमानी सल्तनत में किसको वाइंड अप किया शाहजहां ने, लेट मी नो। देख लीजिए, देख लीजिए, कल पढ़ाया गया था आप लोगों को। Shahjahan winded up one of the Bahmani Sultanate kingdoms, which one?
Nizam Shahi of Ahmednagar लिखा है आपने, कल पुटअप किया गया था, देख लीजिएगा, मार्क कर लीजिए। और एक औरंगजेब ने वाइंड अप किया था बाद में, बाकी सब आपस में लड़कर मर गए थे। गॉट इट ना? Shahjahan, golden age of Mughals in architecture, Taj Mahal, Moti Masjid, Jama Masjid, Red Fort, ये सब इसी समय बना। Defeated the Portuguese near Hooghly, very important. Shahjahan. यहीं से Europeans started making inroads and trying to, uh, you can say, dictate the terms of trade. और यहीं पर मुगल्स के साथ में आप कह सकते हैं, uh, this because of, uh, the, the, uh, the, the mindset of Europeans, the Mughals knew now that something is wrong with the Europeans. और यहां पर देखिए, the Hooghly War defeated the Portuguese, Shah Jahan. French travelers Bernier and Tavernier, Italian traveler Manucci and Peter Mundy visited India during Shah Jahan's time. Note कर लीजिएगा, ये सारे लोगों का नाम एनसीईआरटी में दिया हुआ है टेबल में, इसे याद रखना है।
सर शेर शाह सूरी ने जब कैप्चर किया तब अकबर ने उसको रीगेन किया सेकंड बैटल ऑफ या हुमायूं ने फिर से
नहीं नहीं, Humayun had made a comeback and he had taken up, uh, the region. ठीक है, he was proclaimed as the emperor, but means उसी समय दिल्ली में Hemu had re, had re, had established himself as the king. जैसे ही वैक्यूम क्रिएट होता है ना, तो कोई ना कोई अपने आप को प्रोक्लेम करता है। और हेमचंद्र विक्रमादित्य ने क्लेम, प्रोक्लेम किया था कि दिल्ली का रूलर मैं हूं। उसी के लिए फाइट होती है second battle of Panipat. Pitra Deura design Jahangir के समय आपने नोट किया स्टूडेंट्स, इटालियन डिजाइन है ये देखिए। औरंगजेब एंड डिक्लाइन ये देखिए। One of the most able came to the throne after killing his brothers and, uh, देखिए अहोम्स के समय देखिए, अहोम्स के साथ वॉर औरंगजेब के समय ही होता है। Destroyed the Deccan kingdoms completely and, uh, treasury was exhausted because he, he too had a lavish lifestyle. He didn't focus upon good governance. Taxation rates increased, protest rose up in the Mughal Empire. Reimposed jizya and pilgrim tax and, uh, died in Aurangabad. Executed the ninth Sikh Guru, Guru Tegh Bahadur. Excessive power to Muhtasibs he gave, and, uh, You can see the concept out here. Because of his uh, excessive spending upon military defense, the treasury was exhausted at the last. Though he lived a simple lifestyle, but his focus was upon military conquest, and uh, he was a cruel emperor. That was the reason that Aurangzeb के समय ही सबसे ज्यादा प्रोटेस्ट और रीजनल किंगडम्स का राइवल राइज शुरू हो गया इंडिया में। देखिए, जब तक सेंट्रलाइज्ड एडमिनिस्ट्रेशन ठीक रहेगा, मॉडरेट लीडर रहेगा, टैक्सेशन एफर्ट्स में कोई दिक्कत नहीं होगी, तब तक सब ठीक रहेगा। अगर ऊपर में कोई राजा कमजोर या एक्सेसिव क्रूएल, दोनों तरफ एक्सट्रीम्स होता है, तो प्रोटेस्ट शुरू होते हैं और and the, the many of the parts of the regional parts of the kingdoms start coming out and proclaim themselves as independent autonomous regions. That's it. Aurangzeb के बाद लेटर मुगल्स, देखिए नाम देखिए इतने सारे लोग, इन्हें लेटर और लेसर दोनों कहते हैं। लेटर मीन्स बाद में और लेसर मीन्स कोई बड़ा काम नहीं, छोटे लोग, छोटा दिमाग, छोटा कंसेप्ट एंड कंजर्वेटिव माइंडसेट। ये देखिए बहादुर शाह फर्स्ट, जहांदर शाह, ये देखिए ये सब आप बताइए, कल आपने पढ़ा हुआ है। अहमद शाह दुर्रानी या अहमद शाह अब्दाली और उसके पहले नादिर शाह के इन्वेजन के समय कौन सा लेटर मुगल रूल कर रहा था मुझे बताइए। और उस समय देखिए औरंगजेब के समय अटैक्स नहीं होते हैं, 1707 में औरंगजेब का डेथ होता है और उसके बाद अटैक्स फॉरेन शुरू हो जाते हैं, इन्वेजन्स। आपने पढ़ा हुआ नादिर शाह के बारे में, अफगानिस्तान से आया था, और अहमद शाह दुर्रानी ये अफशरीद एम्पायर का हेड था, ये पर्शियन किंग था। कब कौन था उस समय इंडिया में, शायद आपने पढ़ा हुआ है। ये देखिए दिस, uh, पहले मोहम्मद शाह और बाद में शाह आलम, ये देखिए। सो मोहम्मद शाह ये देखिए, और उसके बाद, uh, Shah Alam, that was it. और देखिए इसमें कुछ, आप बोले सर ये क्या इंपॉर्टेंट है, इसमें से कुछ लोग बहुत इंपॉर्टेंट है भाई। ये देखिए बैटल ऑफ प्लासी और बैटल ऑफ बक्सर किसके समय लड़ा गया था, ये देखिए वही सत्रह सौ सत्तावन, सत्रह सौ चौसठ, seventeen fifty seven, seventeen sixty four. देखिए कितना कॉम्प्लेक्स हो गया है उस समय का टाइमलाइन। 1738 से शुरू होता है नादिर शाह का इन्वेजन और उसके बाद अहमद शाह दुर्रानी या अहमद शाह अब्दाली का invasion, and this whole timeline is completely complex.
At that time, the Britishers and the Europeans too are trying to make their dominance felt. And the Battle of Plassey and Battle of Buxar, आपने पढ़ा हुआ है मॉडर्न इंडिया में। एंड आप देख सकते हैं ये इंपॉर्टेंट है, थर्ड बैटल ऑफ पानीपत किसके समय लड़ा गया, बैटल ऑफ बक्सर किसके समय लड़ा गया, बैटल ऑफ प्लासी किसके समय लड़ा गया, ये देखिए। और साथ में किसने राजा राम मोहन रॉय राजा टाइटल कन्फर किया, ये देखिए। क्लियर है मुझे बता दीजिए। नादिर शाह इन्वेजन देखिए, कुछ फेमस इंपैक्ट देखिए, Kohinoor diamond, last time news में आया था करंट अफेयर्स में, मुगल एरा फिनियल्स ही देखिए, फिनियल्स आया हुआ था, मुझे बताइए, आपने पढ़ा भी था शायद। फिनियल्स ही देखिए, फिनियल्स, फिनियल्स किस चीज के बने हैं ये इंपॉर्टेंट है स्टूडेंट्स, ये देखिए नोट कर लीजिएगा। ये तीन पैराग्राफ केवल पढ़ लीजिए आप लोग, फिनियल्स में क्या लगा है, फिनियल्स क्या होता है मैं देख दिखा दूं आपको। ये देखिए, जो, अ, आफ्टर द टोम्ब और द दिस, uh, मोस्क के ऊपर, uh, this, uh, uh, the structure you find, this is known as finials. ये देखिए रूफ फिनियल्स कहते हैं इसको, ये देखिए। एंड ये जितने मुगल टूम्स हैं सबके ऊपर फिनियल्स लगे हुए हैं। इसके अंदर क्या क्या है, कौन सा मेटल है, देख लीजिए आप लोग।
Clear? Let me know. हो जाएगा क्लियर? मुगल से इंपॉर्टेंट क्या है और किस चीज पर आप लोगों को टास्क मिलने, मिलने वाला है होमवर्क करने के लिए? मुगल्स वर्सेस दिल्ली सल्तनत एडमिनिस्ट्रेशन, मुगल्स वर्सेस दिल्ली सल्तनत ऑफिसर्स नेम्स, मुगल्स वर्सेस दिल्ली सल्तनत, उसमें अलाउद्दीन खलजी और अकबर के बीच में डिफरेंसेस क्रूशियल। इसके अलावा शेर शाह सूरी कंट्रीब्यूशन, और जो सबसे इंपॉर्टेंट मुझे लग रहा है पर्सनली इस बार कि अगर सवाल पूछा गया तो यही सवाल पूछा जाएगा। क्या है ये क्वेश्चन, मैं बता दूं आपको। The question would be based upon the wars fought and between whom and whom. इसमें battle of Khanwa, Chausa, Ghaghara, Chanderi important है। हल्दी घाटी का युद्ध भी इंपॉर्टेंट है। और इसके पह-, इसके अलावा भटनेर का किला आपने नोट किया था, टेमूर्स इन्वेजन, वो भी इंपॉर्टेंट है। First battle, second battle, third battle of Panipat, ये भी इंपॉर्टेंट है। Is it clear? आइए आगे बढ़ते हैं और देखते हैं। Yes, online students tell me, I hope you are getting crucial insights into the MEDIEVAL HISTORY of India. Let's proceed ahead. Sufism थोड़ा पढ़ लिया जाए और सिख, सिखिज्म और, uh, arrival of the Sikh religion in Punjab. Let's see.
बस पाँच मिनट का टाइम दीजिए, हम लोग फिर शुरू करते हैं ये टॉपिक, ठीक है। ऑनलाइन स्टूडेंट्स बताइए भाई मुझे फटाफट, इतना नोट कर लिया आप लोगों ने, मुझे बताइए आप लोग, टेल मी स्टूडेंट्स। फाइव मिनट्स का ब्रेक है, फाइव मिनट्स ओनली। मैं एक बार एनसीईआरटी लेकर आता हूँ, फाइव मिनट्स विल स्टार्ट।
चलिए शुरू करते हैं सेशन। रेडी हैं आप लोग? टेल मी। आज मेरे पास आप सभी लोगों के सामने ये हिस्ट्री के टेक्स्ट बुक्स हैं। कौन कौन से हिस्ट्री के टेक्स्ट बुक्स हैं, आइए देखा जाए स्टूडेंट्स। मेरे पास पहले class seventh our past two text books in history for class seven, note कर लीजिए, आपको आज जाकर इसको देखना है, ठीक है, क्योंकि एनसीईआरटी के टेक्स्ट बुक्स में और कुछ हो या ना हो, बॉक्सेस दिए गए हैं हर पन्ने पर, और वो बॉक्सेस बहुत इंपॉर्टेंट है। आइए कुछ बॉक्सेस पर नजर डाली जाए। So this is the first one, and then class twelfth text book in history, themes in Indian history part two. ये दोनों पार्ट टू, वॉल्यूम टू, दोनों चीजें देखनी है आपको। यस, तो class seven and class twelfth. Yes, online students let me know. चलिए तब नोट कर लीजिए। आपको इसी सेशन के बाद आपको घर पे जाके आप लोगों को क्या देखना है, देखिए मैं बता रहा हूं। बहुत अच्छा लिखा है, मीन्स देखिए क्लास सेवेंथ का तो एनसीईआरटी गजब का है। देखिए new kings and kingdoms chapter two, ये देखिए बहुत अच्छा। This is the social science NCERT book, page number sixteen, ठीक है। मीन्स ये एक घंटे का काम है ये किताब। देखिए क्या क्या लिखा हुआ है। पेज सिक्सटीन पे दिया हुआ है Rashtrakuta, Pala of Bengal, Chauhans and Gurjara Pratihara. ये देखिए पेज सेवनटीन पे दिया हुआ है Ellora painting, Ellora cave painting showing Vishnu as Narasimha the man lion. Rashtrakuta period का ये वर्क है। बहुत means very fine facts which are important for prelims are given out here, ठीक है। नेक्स्ट, नेक्स्ट ये देखिए यहां पर मेरे सामने है आ, एक टॉपिक, 400 taxes. The inscriptions of the, देखिए page 18, the inscriptions of the Chol who ruled in Tamil Nadu refer to more than 400 terms for different kinds of taxes. The most frequent mentioned tax is Vetti, taken not in cash but in the form of forced labor. Forced labor was present in Chola Rajyavansh. The derivation from this statement, ये देखिए। And Kadamai और लैंड रेवेन्यू, वेरी इंपॉर्टेंट, ये आया हुआ है प्रीलिम से पहले कदमई के बारे में। चोल राजवंश के टैक्सेस, मैंने कहा ना जो एस्टैब्लिश सिस्टम है वहां के टैक्सेस आएगा। Next, the achievements of Nagabhatta, okay, Gurjara Pratihara king Nagabhatta, very important, details दिया हुआ है कहां पर, ये देखिए, uh, this, uh, copper plates recording a grant of land, ये देखिए, मींस इमेजेस और photographs are sufficient out here in NCERT. Next ये देखिए यहां पर मैं बस पढ़ता जाऊंगा, आप लोग सुने इन चीजों को कि नहीं, तो देखना है आपको बस। नेक्स्ट, uh, पेज नंबर, uh, 2021 चोल राजवंश डिटेल्स में दिया हुआ है। एंड, uh, उरयूर टू थंजावुर, सुना आप लोगों ने उरयूर जगह और थंजावुर जगह। Bronze sculpture, splendid temples at Thanjavur and Gangaikonda Cholapuram, Rajaraja Chola and Rajendra Chola. Temple of Gangaikonda Cholapuram दिया हुआ है डायग्राम में यहां पर, ये देखिए यहां पर दिया हुआ है स्टूडेंट्स मैप, चोल राज्यवंश पूरा साउथ इंडिया कैप्चर्ड, उनके नॉर्थ में काकातीय, उनके नॉर्थ में, अ, वेस्टर्न साइड में चालुक्य, एंड उनके बगल में कदम्ब डायनेस्टी बादामी में छोटा सा एरिया। इसके अलावा गंगवादी डायनेस्टी, वेस्टर्न गंग डायनेस्टी, उनके बगल में छोटा सा दिया हुआ है। एंड बनवासी करके जगह, बनवासी आपने पढ़ा हुआ था स्टूडेंट्स, बनवासी किसका कैपिटल था? Uttar Kannada district, Kadamba dynasty. Next Chola bronze sculpture, ये देखिए दिया हुआ है, ठीक है। Next, uh, a 9th century sluice gate in Tamil Nadu, it regulated the outflow of water from a tank. क्या बात है, ये देखिए, clear. Next, Chola inscriptions mentioned several categories of lands. Vellan Vagai, Brahmadai, Shalbhog, Devdan, Palichhandam, ये अलग-अलग दिया हुआ है बॉक्सेस में टाइप्स ऑफ लैंड, चोल राज्यवंश। नेक्स्ट, ये क्लास सेवेंथ का एनसीईआरटी है। उसी समय China under the Tang dynasty, last page and page 28, 10 pages का चैप्टर है, काफी है स्टूडेंट्स। नहीं मुझे बताइए online students, let me know, ठीक है। नेक्स्ट, दिल्ली सुल्तान्स, ये देखिए मैप और दिल्ली सुल्तान्स का कंप्लीट देखिए टेबल दिया हुआ है। मिनहाज ई सिराज, ये देखिए यहां लिखा हुआ है। क्वींस रूल रजिया सुल्तान के ऊपर बॉक्स में दिया हुआ है। जो भी बॉक्सेस है एनसीईआरटी में उसको पढ़कर एक रीडिंग लेकर जाना है, रीडिंग लेकर केवल। Next, Alauddin Khalji's campaigns map दिया हुआ है देखिए with dates. Now that makes dates are not important. What is important is order, chronology. Next, the Quwwat al Islam mosque and minaret, ये देखिए दिल्ली के पास में लोकेटेड, मैप दिया हुआ है। किस समय बनाया गया था? कुतुबुद्दीन ऐबक के समय, कल हम लोगों ने देखा था। Next, officials of Sultan Mohammad Tughlaq, क्या बात है, देखिए नीचे के बॉक्स में मोहम्मद बिन तुगलक के समय के ऑफिशियल्स बॉक्सेस में, केवल बॉक्सेस में देख रहा हूं। नेक्स्ट, अलाउद्दीन खलजी और मोहम्मद तुगलक के बीच में डिफरेंसेस, क्या बात है। मेंस का क्वेश्चन फटाफट बन रहा है यहां पर, देख रहे हैं आप लोग, देखिए बॉक्स में दिया हुआ है, आपने दोनों को पढ़ा हुआ है, मोहम्मद बिन तुगलक एंड आपने दो तीन ही लोगों का नाम ही सुना जिन, जिनके ऊपर थोड़ा डिटेल्स डिस्कस किए गए, Alauddin Khalji, Firoz Shah Tughlaq, Mohammad bin Tughlaq. Next, Mughal empire, Mughal empire में देखिए cannons were used, cannons were an important addition to the 16th century warfare. Babur used them in the first battle of Panipat दिया हुआ है। यही सवाल आया था गन पाउडर एम्पायर का, ये देखिए मुगल एम्परर्स, देखिए कितना अच्छा बॉक्स में दिया आपको, मीन्स जितना कलर हो सकता है दिया है, ठीक है। ये अलग बात है प्रिंट उतना अच्छा नहीं है वेस्टर्न वर्ल्ड के, अ, बुक्स की तरह, लेकिन फिर भी थोड़ा तो अच्छा लग रहा है। हमारे समय तो बहुत मोनोटोनस की बुक्स होती थी एनसीईआरटी की, आप में देखिए डर्टी ग्रीन कलर कम से कम आ गया है, डर्टी ब्राउन कलर भी आ गया है, देखिए कुछ ना कुछ तो आ गया है, नहीं। और देखिए आप लोग Mughal traditions and, uh, mansabdars and jagirdars, देखिए डिफरेंसेस दोनों में देखिए यहाँ पर इंपॉर्टेंट मनसबदारी सिस्टम आपने पढ़ा अभी। नेक्स्ट, uh, अकबर नामा एंड आईने अकबरी, देखिए बॉक्सेस, एक रीडिंग सफिशिएंट रहेगा, इसके बाहर कुछ नहीं जाएगा। और ये बॉक्सेस के लिए अलग से आप लोगों को पीपीटी मिलने वाला है। ये बॉक्सेस स्क्रीनशॉट लेकर मैं पुटअप कर रहा हूं आप लोगों के लिए पीडीएफ फॉर्म में, एक जगह पर एनसीईआरटीज बॉक्सेस, उसको रीड करना है आपको। एंड इसके अलावा स्टूडेंट्स ये देखिए सुलह कुल, वही दीन इलाही आपने सुना, secular religion, secular aspect of religion of Akbar's policy and, uh,
C S R के पेपर में।
आया था, ठीक है। देखिए तो NCERT is sufficient to tackle these questions, ठीक है। और, uh, अब देखिए यहां पर एक और चीज लिखा हुआ है मुगल एम्पायर के बारे में जो कहीं नहीं दिया है, इनफैक्ट मैंने भी निकालने का नहीं सोचा, एनसीईआरटी में केवल दिया हुआ एक जगह पर, contemporaries of Mughal empire across the world, it's given at one place out here. Contemporaries, yes देखिए दिया हुआ है। Ottoman Turkish empire existed, इसके बाद, uh, second Safavid dynasty of Iran, very important, Safavid S A F A V I D, Safavid dynasty Iran देखिए दिया हुआ है, लास्ट मुगल्स के लास्ट बॉक्स में देखिए दिया हुआ है यहां पर। क्लास सेवेंथ का NCERT, our past two, very important, clear. So this was it. And, uh, बस यस, यहां पर एक टर्म मैंने देखा था जो मुझे लगा कि मुझे बताना चाहिए आप लोगों को। यस, उसके बाद देखिए rulers and buildings, architecture of Mughal काल एक जगह पर ये देखिए, उसमें उसी समय ये देखिए, ये मुगल काल का ही नहीं पूरा MEDIEVAL HISTORY का, इसमें क्या-क्या लोकेशंस दिए गए हैं देखिए। यहां पर कुतुब मीनार दिया हुआ है, केंद्रीय महादेव टेम्पल दिया हुआ है, चंदेल डायनेस्टी आपने पढ़ा हुआ है, ये विद्याधर आपने पढ़ा हुआ है, मोहम्मद गजनी आपने पढ़ा हुआ है, राज राजेश्वर टेम्पल एट थंजावुर, बृहदेश्वर टेम्पल को कहते हैं, आपने ये पढ़ा हुआ है। नेक्स्ट, uh, पेंटिंग्स दी हुई हैं अकबरनामा में से, and, uh, Taj Mahal and Vrindavan temple it's given, and churches that touch, touch the sky. इस आर्किटेक्चरल स्टाइल को गोथिक स्टाइल कहते हैं। ये आप लोगों ने आर्किटेक्चर में शायद मैंने कुछ पुटअप किया था, गोथिक स्टाइल ऑफ आर्किटेक्चर।
तो इसे याद रखिएगा। इसके बाद देखिए chapter 6, towns, traders and crafts persons, lost wax technique आपने पढ़ा हुआ है, नटराज स्टैचू और dancing bronze girl, dancing girl, Mohenjodaro, Harappan civilization. तो दिस इज ऑल अबाउट। देखिए हम्पी के रूइंस, ये देखिए एक जगह पर। क्लास सेवेंथ मैं अगर आप मुझसे पूछिएगा कि सर एनसीईआरटी में कौन सा ज्यादा इंपॉर्टेंट है, क्लास इलेवन ट्वेल्थ या क्लास सिक्स सेवन एट, क्लास सिक्स सेवन एट, यहीं से क्वेश्चन वाला पुट करना है। सिंपल है और बॉक्सेस निकालना है, पतली सी किताब है, बॉक्सेस निकालना है, बस बॉक्सेस में से क्वेश्चंस आ रहे हैं। लास्ट ईयर तीन सवाल क्लास सिक्स सेवन एट के बॉक्सेस में से आए थे प्रीलिम्स में, NCERT. I hope you are getting it clear. Class twelfth की एनसीईआरटी में एक चैप्टर मुगल्स के ऊपर दिया हुआ है। क्लास ट्वेल्थ की NCERT themes in Indian history देखिए, इट्स गिवन पार्ट टू। और देखिए ये चैप्टर मैं बस बता दे रहा हूँ, चैप्टर आप लोग मार्क कर लीजिएगा, चैप्टर जाकर आप लोगों को पढ़ना है, ये रीड करना है। ये देखिए the chapter, uh, over peasants, zamindars and the state, ये कहां से कहां तक का है मैं बता रहा हूं आपको। एंड यस, उसके पहले एंड इंपीरियल कैपिटल विजयनगर, विजयनगर पर डिटेल्स दिए गए हैं यहां पर। इसका मतलब साफ है, does that make this chapter important? Yes. मैं विजयनगर एम्पायर के कुछ एक्सर्प्ट्स पढ़ रहा हूं, देखिए। Colin Mackenzie 1754, famous as an engineer, surveyor and cartographer, first surveyor general of India, 1815 he was appointed, embarked on collecting local histories and surveying historic sites. It was he who discovered the Vijayanagar Empire ruins. I hope you are getting it. Colin Mackenzie and, uh, Vijayanagar या सिटी ऑफ विक्ट्री. उसके बाद देखिए elephant, horses and men. Gajapati literally means lord of elephants. Very powerful kingdom emerged in Odisha in fifteenth century. आपने पढ़ा हुआ गजपति किंगडम, कल मैंने बताया था आपको। In the popular traditions of Vijayanagar, in the Deccan sultans are termed as Ashwapati, lord of horses. Very important. Gajapati and Ashwapati लिखा हुआ है यहां पर। Next page number 173, kings and traders, Krishna Deva Raya box में दिया हुआ है। और इनका किताब अमुक्त मलयद, मैंने कल बताया था, मुझे इंट्यूशन हो रहा है इस बार बुक्स आएंगी जिन्हें लिखा था किंग्स ने।
और कृष्णदेव राय का सबसे इंपॉर्टेंट फेज कंसल्टेशन का Raichur Doab belt. Raichur Doab belt, Doab belt Tungabhadra और कृष्ण रिवर के बीच के एरिया को कहते हैं। Raichur, R A I C H U R, Raichur Doab belt. एक बार गूगल सर्च करके देख लीजिए, विजयनगर एम्पायर का सबसे फर्टाइल बेल्ट था students. Domingo Paes describes Vijayanagar. Domingo Paes आपने वर्ड सुना हुआ है, फ्रेज, ये this the name of the personality. Next, how tanks were built during Krishna Deva Raya. Tanks, Raichur Doab मिला मुझे बताइए। विरूपाक्षा टेम्पल दिया हुआ है एनसीईआरटी में details. And next Vitthal temple chariot दिया हुआ है। ये जितने टेम्पल डेवलपमेंट से टेम्पल आर्किटेक्चर वहीं से शुरू हुआ था, जो आपने पढ़ा हुआ है, उसी के वेरिएशंस यहाँ दिखेंगे आपको। कृष्णदेव राय, उसके बाद दिल्ली सल्तनत, विजयनगर एम्पायर, डिटेल्स दिया गया है पेज नंबर 193 स्पेसिफिकली देख लीजिएगा आप लोग, टेबल दिया हुआ है वो पेज नंबर 193, टाइमलाइंस दिए गए हैं, इंपॉर्टेंट है। So please go through this. आइए आगे बढ़ते हैं और देखते हैं शॉर्ट टॉपिक सूफी मूवमेंट। और सूफी मूवमेंट क्या एनसीईआरटी में दिया हुआ है? यस, इसी चैप्टर, ये भक्ति सूफी ट्रेडिशंस 30 पेजेस का चैप्टर है, चैप्टर नंबर 6 एनसीईआरटी, इंपॉर्टेंट। Bhakti Sufi movement, it's given at page number 140, important. तो religious movements which rose out in the medieval, early medieval eras and consolidated in the later medieval half. इसमें सूफी मूवमेंट आइए देखा जाए स्टूडेंट्स, इंपॉर्टेंट। याद कीजिए कुछ भक्ति मूवमेंट को लेकर कुछ उड़ीसा किंगडम से मैंने कुछ लिंक किया था प्रताप रुद्रदेव के समय, कल मैंने बताया था आपको। आइए आगे बढ़ा जाए और देखा जाए सूफीज्म क्या है, सूफीज्म कब शुरू हुआ और सूफीज्म क्यों इंपॉर्टेंट था। Let's see.
यस, सूफी मूवमेंट। तो सूफीज्म का सबसे पहला ये सूफीज्म मूवमेंट एक लिबरल मूवमेंट है। It began in Persia, present day Iran. इसका सबसे पहला जो सूफी सेंट हैं वो सेवेंथ सेंचुरी में एविडेंसेस मिलता है उनके प्रेजेंस का। इसका मतलब साफ है, कितने लोग कहते हैं it, it was a parallel movement to the conservative thoughts and ideals of Islam which rose out in Persia. Many people say that Sufi movement began later on, but the first Sufi saint was there in Iran or Persia in the 7th century CE. It was a very less time just after the arrival of Islam upon the center stage. I hope you are getting it. और ये इस पूरे मूवमेंट का फोकस क्या था? बिना किसी कॉम्प्लेक्सिटी से, बिना किसी शो ऑफ के, एक सिंपल लाइफ जीने के ऊपर फोकस, जिसके एक डिवोशन भरा लाइफ जीने के ऊपर फोकस, जिसमें एम यही था that if you lead a simple life you will be able to meet the God, meet the Almighty. Suf means wool, God and man, pure love, service to humanity and, uh, soul पे focus rather than the outside worldly pleasures and divine proximity. Sufi movement gradually, देखिए जैसे कोई भी मूवमेंट शुरू होता है, लिबरल मूवमेंट हो या कंजर्वेटिव मूवमेंट हो, अलग-अलग, uh, लीडर्स के अंडर में अलग-अलग उसके वेरिएशंस आने शुरू होते हैं। और सूफी मूवमेंट में भी अलग-अलग ग्रुप्स बन गए, ऑर्डर्स बन गए। इसे सिलसिला कहा गया, चिश्ती सिलसिला, सुहरावर्दी सिलसिला, नक्शबंदी सिलसिला एंड कदरी सिलसिला। ये देखिए, ये ऑल द फोर सिलसिला, ये इंपॉर्टेंट है स्टूडेंट्स, इनके फीचर्स और इनके फेमस जो, uh, this saints थे जो जिन्होंने इसे स्प्रेड आउट किया इंडिया में। ये देखिए, इसमें सबसे इंपॉर्टेंट है कौन सा सबसे स्ट्रिक्ट सिलसिला था इन चार में से। ये देखिए, नक्शबंदी सिलसिला, criticized Akbar and Sheikh Ahmad Sirhindi was the proponent of this silsila. Strictest, it didn't go for toleration of other religions, it was against Akbar. ये देखिए, जबकि अगर देखिएगा तो सबसे लिबरल मूवमेंट अगर देखा जाए तो कदरी सिलसिला का है पंजाब में, dismissed the orthodox elements from Islam, liberal complete. ये देखिए, ये इस्लाम फॉलोअर्स ही थे लेकिन उसके अंदर रिफॉर्मर्स थे, that was it. Chishti सिलसिला, ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती, इनको गरीब नवाज भी कहते हैं, Nizamuddin Auliya, and it was the most popular order of Sufi movement, it spread throughout India, very important.
And one more silsila, Suhrawardi silsila, in which the leader, the saints also took active part in politics. जितना लिखा हुआ है उतना ही काफी है, यहीं से सवाल आएगा और सवाल आया हुआ है यहीं से पहले भी। ये सिलसिला और ये देखिए, आइए देखते हैं this, uh, the word Sufi, it, uh, means the act of wearing wool, perhaps referring to the shawls worn by the preachers who traveled the length and breadth of the Middle East, Central Asia and South Asia. These holy men and a few women. That means it was not only the, uh, men who were the saints out here, the women also actively took part. Were not afraid to venture into lands where they knew neither language nor custom, begged for their sustenance, often spoke in incomprehensible metaphors. Yet not only did many of them attract large, uh, number of followers, they alarmed the local rulers enough that several were put to death. ये देखिए किसे एग्जीक्यूट किया गया, किसने एग्जीक्यूट किया, ये देखिए। The execution of Nurullah Shustari by Emperor Jahangir in Agra or the beheading of Sarmad Kashani by Aurangzeb are two examples of the fate that befell some of these personages in India. Very important. Clear है? Sufi saints and, uh, 12th century से इंडिया में अराइवल हुआ है इसका, इसे याद रखिएगा आप लोग। दिल्ली सल्तनत के समय से, इसे याद रखिएगा। सिलसिला एंड, uh, स्ट्रिक्ट लिबरल, किसका एग्जीक्यूशन किसने किया, कौन सा पॉलिटिकल, uh, दिस, uh, पार्टिसिपेशन था और कौन सा सबसे ज़्यादा स्प्रेड आउट था इंडिया में, ये देखना ज़रूरी है। सूफी ट्रेडिशंस में यहाँ कुछ एक्स्ट्रा दिया हुआ है तो मैं बता दे रहा हूँ आप लोगों को, just give me a minute. तो चिश्ती सिलसिला पर थोड़ा डिटेल्स दिए गए हैं यहाँ पर, एक बार पढ़ लीजिएगा इसको, दो पन्ने का है। देखिए यहाँ पर, अ, पेज 154 एंड 155, चिश्ती सिलसिला जो सबसे कॉमन था, और, अ, major teachers of the Chishti silsila Sheikh Moinuddin Chishti, Khwaja Qutubuddin Bakhtiyar Kaki, Sheikh Fariduddin, अ, Shakhar, Sheikh Nizamuddin Auliya, Sheikh Nasiruddin Chirag Delhi. ये फेमस टीचर्स रहे चिश्ती सिलसिला के। Page 154 NCERT, that is it.
फैक्ट बेस्ड है सब कुछ कंप्लीट। एक लिबरल रिफॉर्म मूवमेंट अगर आएगा आपके, आपको क्वेश्चन मेंस में, तो उसके लिए अलग से मैं तैयार करवा दूंगा आप लोगों को कि लिबरल रिफॉर्म मूवमेंट्स का इंपैक्ट क्या पड़ा उस समय की सोसाइटल लाइफ के ऊपर। फिलहाल प्रीलिम्स के लिए केवल ये फैक्ट्स इंपॉर्टेंट है, दैट्स इट। तो चलिए अभी आज यहीं पर एंड करते हैं। कल थोड़ा सा भक्ति मूवमेंट देख लेंगे हम लोग शॉर्ट, आधे घंटे का सेशन, और थोड़ा सा arrival of Sikhism, Bhakti tradition movement, Bhakti movement and Sikhism, will see it with the impacts. It has come up once. Sufi movement पर ज्यादा क्वेश्चन मेंस में नहीं आया, प्रीलिम्स में आया हुआ है एक सवाल कभी-कभी पांच छह साल में, तो इसलिए इतना काफी पड़ेगा इसके लिए। मेरे हिसाब से आप लो-, आप लोग अब मिडिवल इंडिया में कंप्लीटली रेडी हो चुके हैं, ठीक है, क्लियर है। ये हम लोग कल देखेंगे Sikh movement and, uh, the concept of Bhakti movement, will see it tomorrow. इसमें हमें साउथ इंडिया के टेम्पल्स का भी देखना है, अलवर्स एंड नयनार्स का भी देखना है हमें, और, uh, बृहदेश्वर टेम्पल वापस आएगा न्यूज में, इसी में, इसी topic Bhakti movement will see it again. This is it for today. Mughals, North East India, Kashmir and Sufi movement. Done, dusted, kept away. Make notes, make it final. Go and, uh, take down the notes in a single piece of paper or a single chart paper, and you are ready with the medieval history. अब इसके बाद इतना कॉम्प्रिहेंसिव आपको कहीं नहीं मिलेगा। जो भी एडिशंस है, आप किसी और किताब को नहीं, एनसीईआरटी को देखना है आपको। ये एनसीईआरटी क्लास ट्वेल्थ का पार्ट टू और क्लास सेवेंथ का पार्ट टू देख लीजिएगा। आज ही पढ़ना है इसे, make this a point, today only you have to go and read it. Vijayanagar imperial kingdom लिखा हुआ है, मुगल्स, दिल्ली सल्तनत एंड मुगल्स का एडमिनिस्ट्रेशन लिखा हुआ है उसमें। That is it. तो चलिए स्टूडेंट्स, ऑनलाइन स्टूडेंट्स, आज के लिए इतना काफी है। मिलते हैं कल की तारीख में मिडिवल समाप्त करने की तरफ, liberal, the reform movements of the religious reform movements will finish it off tomorrow. That's it. कल एक short first battle, second battle and third battle of Panipat एक स्लाइड दे देंगे आप लोगों को, साथ में battle of Plassey, battle of Buxar and, uh, the Anglo Maratha wars, the Anglo Burmese wars, Anglo Afghan wars, दो दो स्लाइड्स का पीपीटी जो प्रीलिम्स के लिए सफिशिएंट रहेगा आप लोगों को। ठीक है, will do it tomorrow. That's it. चलिए एंड करते हैं स्टूडेंट्स, धन्यवाद, नमस्कार, will meet tomorrow again. Yes, uh, WhatsApp group पे आ जाएगा आप लोगों के लिए students, uh, this, uh, PDF will come up today itself in the group.
देखिए यहाँ पर एक मैं रीडिंग ले रहा हूं, थोड़ा बस सुन लीजिए, बहुत अच्छा एनसीईआरटी, बहुत अच्छी किताब है। A poor fisher town. This is a description of, uh, Masulipatnam by William Methwold, a factor of the English East India Company in 1620. William Methwold एक ब्रिटिश फैक्टर जो यहाँ पे काम कर रहा था, उसकी तरफ से स्टेटमेंट्स है। Masulipatnam is the chief port of Golconda, where the right worshipful East India Company have their, where the right worshipful East India Company have their agent. It is a small town but populous, unwalled, ill-built, worse situated. All the springs are brackish water. It was first a poor fisher town. Afterwards, the convenience of the road made it a residence for merchants, and so continues since our and the Dutch nation frequented this coast. Moral of the statement, Dutch and English had their colonies in Masulipatnam. I hope you got the context. क्यों बॉक्सेस को कैसे पढ़ना है, क्या बात है। तो कल हम लोग जब प्लासी और बक्सर देखेंगे तो एक बार फ्रेंच, ब्रिटिश, पोर्चुगीज शॉर्ट में 30 मिनट्स में कवर कर लिया जाएगा, और फेमस उनके स्टेशंस यहां पर इंडिया में। That is it. This is how a Portuguese traveler Domingo Paes describes Hampi in the 16th century. At the entrance of the gate where those, where those pass who come from Goa, this king ha-, has made within it a very strong city fortified with walls and towers. These walls are not like those of other cities, but are made up of very strong masonry, such as would be found in few other parts, and inside very beautiful rows of buildings made after their manner with flat roof. Moral of the story, flat roof residences were built during Vijayanagar Empire. Architectural style. The changing fortunes of towns, some towns like Ah-, Ahmedabad, Gujarat went on to become major commercial cities, but others like Thanjavur shrank in size and importance over centuries. Murshidabad, West Bengal, on the banks of river Bhagirathi, which rose to prominence as a center for silk and became the capital of Bengal in 1704, declined in the course of the century as the weaves, weavers faced competition from cheap mill-made cloth from England. Moral of the story: in the course of history, a city sees its deterioration after achieving the peak. Moral of the story, Murshidabad served as the capital of Bengal in 1704, Bengal province, Bengal province of Mughals.
क्या बात है, इसको पढ़ते पढ़ते इंसान खो न जाए, यूपीएससी से बाहर निकलकर इतिहास के पन्नों में चला ना जाए, डर लग रहा है। नहीं, बहुत अच्छी किताबें हैं, पढ़ लीजिए। आप सभी लोग बहुत लकी हैं, ये किताब आपके हाथ लगी है। कल को ये मत कहिएगा दैट सर सोर्सेस कम पड़ गए, एनसीईआरटी से बेहतरीन सोर्स और कुछ नहीं। That's it, take care, end the session students.